Back to my channel. तो मैं आज आपको फोर्थ November के The Hindu के शॉर्ट नोट में क्या क्या मेंशन करना है ये बताने वाली हूँ। चलिए देखते हैं। पहला हमारा साइंस एंड टेक से रिलेटेड है गोल्ड मशरूम, ठीक है। तो गोल्ड मशरूम से रिलेटेड है, इसके बारे में पढ़ेंगे। इसमें क्या है कि कार्डी गोल्ड नैनो पार्टिकल्स है, ठीक है, जिसको C O R A U N P S कहा जाता है। और ये हाई वैल्यू पैरासा पैरासिटिक फंगस होता है, कॉर्डिसेप मिली मिलिटरिस जिसे कहते हैं। और इसमें एक तरह का गोल्ड सॉल्ट होता है जो आयोनिक केमिकल कंपाउंड होता है, जो यूज़ किया जाता है मेडिसिन के लिए, क्योंकि ये ड्रग्स से रिलेटेड यानी कि ड्रग्स यानी कि मेडिसिन के मेडिसिन से रिलेटेड आया है, इसलिए ये है। और ये पढ़ना है साइंस एंड टेक में। तो देखो इसमें क्या है कि नैनो पार्टिकल है जो डेवलपमेंट ऑफ थेरेप्यूटिक ड्रग्स के लिए है, जो कि डिलीवर करे और जो कि डिलीवर होता है, ठीक है, कैन बी डिलीवर्ड यानी कि किस फॉर्म में डिलीवर्ड होता है, ऑइंटमेंट के, ठीक है, और टैबलेट फॉर्म में आता है, कैप्सूल फॉर्म में आता है और अदर्स फॉर्म में भी आता है, इसको यूज़ किया जाता है। और ये क्या करता है, वो डायरेक्टली जो सेल्स होते हैं वहाँ पे जा करके जो भी तरीके की डिजीज़ होती है उसको सही करने में हेल्प करता है। दूसरा हमारा रीसैट सैटेलाइट से रिलेटेड है, ये भी साइंस एंड टेक से रिलेटेड है। तो पहले रीसैट टू सैटेलाइट के बारे में जानेंगे। ये लॉन्च हुआ था 2009 में, ठीक है, 2009 में ये लॉन्च हुआ था और uncontrolled re entry into earth atmosphere के लिए है। और रीसैट से रिलेटेड जानेंगे, ये radar imaging satellite to satellite है और ये पार्ट है रीसैट प्रोग्राम का, ठीक है, जो Indian radar imaging reconnaissance satellite होता है उसकी बात यहाँ पे की जा रही है। और इसमें P S L V C A launch vehicle use हुआ है, ठीक है। और ये लॉन्च व्हीकल यूज़ किया गया था ट्वेंटी अप्रैल 2009 में और ये सेकेंड लॉन्च पैड है, ठीक है। और ये लॉन्च किया गया था सतीश धवन स्पेस सेंटर से। दूसरा इसके बारे में क्या जानना है, इसमें जो सेंसर यूज़ हुआ है वो एक्स बैंड सिंथेटिक ऑपरेटर जो रडार है एस ए आर वो यूज़ हुआ है Israel aerospace industries I A I से। और ये ये जो है डिज़ाइन किया गया है मॉनिटर करने के लिए इंडिया के बॉर्डर पे और as a part of anti infiltration और एंटी टेररिस्ट ऑपरेशंस को, मतलब जैसे कि ये मॉनिटर करता है किसी भी तरीके की टेररिस्ट गतिविधियां हो रही हैं किसी भी तरह, तो इसको मॉनिटर करता है और इससे जो रडार है और जो इंटेलिजेंस है उसके बेसिस पे चीज़ों को पता लगाया जाता है, ठीक है। तो ये एक इंटेलिजेंस जो है उसके बेसिस पे है, ठीक है, इंटेलिजेंस जो भी मॉनिटर करता है, जैसे एक टाइप का स्पाई करना कि क्या बॉर्डर पे किसी तरह की कुछ भी गतिविधि हो रही है या टेररिस्ट अटैक तो नहीं होना हो रहा, होने वाला है, तो एंटी टेररिस्ट ऑपरेशंस भी इसके द्वारा ऑपरेट किए जाते हैं। तो ऐसी बहुत सारी चीज़ें के लिए हेल्पफुल है। नेक्स्ट न्यूज़ है हमारा प्री प्राइमरी इनरोलमेंट को लेके। तो प्री प्राइमरी जो इनरोलमेंट को लेके ये न्यूज़ है, इसमें क्या बात करनी है, ये प्री प्राइमरी जो इनरोलमेंट है वो डिक्लाइन हुआ है, यानी कि कम हुआ है। 2021 और 22 में जो रिपोर्ट आई उसके अकॉर्डिंग 30% ठीक है, fewer student as compare pre Covid देखी गई, यानी कि 30% कम स्टूडेंट देखे गए हैं कोविड के पहले के कंपैरिजन में, ठीक है। Less access to remote learning हुआ कि जो रिमोट एरियाज़ में रहते हैं उनके पास एक्सेस नहीं था लर्निंग का, इस ये भी एक रीज़न है। लर्निंग लॉस ड्यूरिंग पैंडेमिक, एक लर्निंग लॉस देखा गया है ड्यूरिंग पैंडेमिक, क्योंकि स्कूल में इनरोलमेंट कम हुई और रिमोट जो एरियाज़ में रहते हैं, जो बहुत ज़्यादा पिछड़े हुए जगह पे रहते हैं, गांव देहात एरियाज़ में, वहाँ पे जो एक्सेस है वो नहीं पहुँच पा रहा था। और ये सारी चीज़ें जो देखो, कभी भी हम कोई भी डेटा मेंशन करेंगे प्रीलिम्स में, अगर हम कोई आंसर राइटिंग में मेंशन करेंगे तो हमें ये बताना, अपने तरफ से नहीं हवा में कुछ भी लिख देना है, ये बताना है कि हमने इसको कहाँ पे पढ़ा था या किस मिनिस्ट्री ने या किस रिपोर्ट में ये बताई गई। तो ये according to report release by ministry of education है। तो ये याद रखना है, जो मैंने हाईलाइट किया, मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन के रिपोर्ट से हमें ये सारी चीज़ें पता चल रही हैं। देखो, और प्री प्राइमरी का मतलब जान लो क्लास फर्स्ट टू फिफ्थ होता है, ठीक है। इसमें ड्रॉप देखा गया है फर्स्ट टाइम 12.20 लाख 2020-21 में देखा गया, 12.18 लाख 2021 से 22 के बीच में ये देखा गया है। और ये भी देखो, प्राइमरी से हायर सेकेंडरी का इंक्रीज हुआ है 19 लाख टू 25.57 करोड़। देखो प्री प्राइमरी लेवल पे नीचे देखा गया, मतलब कि ड्रॉप हुआ है, डिक्लाइन हुआ है, पर हायर सेकेंडरी इंक्रीज हुआ है 19 लाख से 25.57 करोड़। और एक चीज़ ये जानो, जो ये डिक्लाइन हो रहा है नंबर ऑफ़ स्कूल, वो किस वजह से है? देखो कई तो ऐसे हैं कि जो स्कूल है to closure as well as lack of teacher, ठीक है, क्लोज़र की वजह से भी हुए हैं, बंद होने की वजह से, और टीचर्स की कमी थी इस वजह से भी हुए हैं, ठीक है। कंप्यूटर फैसिलिटीज़ जो थी अवेलेबल थी 44.75% स्कूल्स में, लेकिन जो इंटरनेट एक्सेस अवेलेबल था वो सिर्फ 33.9% स्कूलों में ही था, ठीक है। तो ये भी आप ये डेटा हम वहाँ पे यूज़ कर सकते हैं जब भी एजुकेशन से रिलेटेड आएगा, ठीक है, तो हम यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं उसको।
ये डेटा जो भी हमारा है। नेक्स्ट Analysis आपने देखी होगी तो उसमें ये सारी चीज़ें डिस्कस हुई हैं। एक न्यूज़ हमारा आया है द अमोर फल्कन से रिलेटेड। अमोर फल्कन से रिलेटेड पहले तो IUCN के रेड लिस्ट में ये लीस्ट कंसर्न में आता है, ये याद रखना है। ये एक तरह का स्मॉल रैप्टर है फाल्कॉन फैमिली का, ठीक है। और इसकी जो ब्रीड है वो साउथ ईस्टर्न साइबेरिया और नॉर्दर्न चाइना से रिलेटेड है, ठीक है। Before migrating in large flock across India and over Arabian Sea to winter south and eastern Africa. तो मतलब यहाँ पे माइग्रेट करके ये आया। अब देखो इसका जो एमोर फॉल्कन है इसका साइंटिफिक नेम है फॉल्को एमुरेंसिस, ठीक है। तो ये प्रोनाउंसिएशन तो करेक्ट करना है, नहीं तो कमेंट करके कोई बोले कि आपने गलत बोला है, तो मैं पहले ही इसको बोल देती हूँ। अब ये अंडरस्टूड भी है कि अगर मैं आ, क्योंकि आ, मुझे ऐसे शब्द तो प्रोनाउंशिएट करने की आदत है नहीं, फिर आ, तो कई बार हो जाता है। फॉल्को एमुरेंसिस, ठीक है, ये तो आप देख लेना। और इसमें देखो इंटरनेशनल टीम ऑफ जो ऑर्निथोलॉजिस्ट है उन्होंने डिक्लेयर क्या किया है, नागालैंड को falcon capital of the world. तो ये याद रखना है, क्या पता प्रीलिम्स में पूछ सकता है, ठीक है, कि नागालैंड को falcon capital of the world भी डिक्लेयर किया गया, ये याद रखना है। नेक्स्ट हम देखेंगे आर्ट एंड कल्चर। देखो तो मेंस से रिलेटेड ये है कि आ, किसी ने कमेंट किया था कि प्रीलिम्स तो ठीक है पर मेंस की कैसे प्रिपरेशन करें। तो मेंस में भी आपको जब भी क्वेश्चंस आते हैं तो वो one to one and half years के जो करंट अफेयर हैं उसमें वो चीज़ें रहती हैं न्यूज़ में, तो मेंस में आते हैं। तो देखो इसमें आर्ट एंड कल्चर जो कि मेंस का भी टॉपिक है, ठीक है, तो उसमें आप देखो सारी चीज़ें जो न्यूज़ की है वो बस ये है कि हमें डेटा यूज़ कैसे करना है। जैसे आज एजुकेशन वाला हमारा आया है, एजुकेशन मिनिस्ट्री ने जो बोली है, ठीक है, कि प्री प्राइमरी लेवल पे, तो ये सारी चीज़ें हमें यूज़ करनी है, ठीक है। जैसे नेशनल एजुकेशन पॉलिसी से रिलेटेड आया या किसी तरीके से, तो उसमें हम आंसर में अपने उसको इंक्लूड करेंगे। अब जैसे आर्ट एंड कल्चर का है ये, तो अब इसमें देखते हैं क्या है। तोखू तोखू इमंग बर्ड काउंट से रिलेटेड है। तो इसमें जानना है कि एक तो ये जानना है ये फेस्टिवल है पोस्ट हार्वेस्ट तोखू, तोखू इमंग जो है एक पोस्ट हार्वेस्ट फेस्टिवल है, फेस्टिवल ऑफ लोथास जो है नागा कम्युनिटी के, वो लोग सेलिब्रेट करते हैं। और ये जो नागा कम्युनिटी है ये डोमिनेट करती है वाखा डिस्ट्रिक्ट में, ठीक है। तोखू इमंग, देखो तोखू इमंग इसका मतलब क्या है, मतलब है फीस्ट, यानी ईटिंग फूड एंड ड्रिंकिंग, ठीक है। ये एक विलेज फेस्टिवल है।
और ये नाइन डेज़ तक सेलिब्रेट किया जाता है और ये एंड ऑफ हार्वेस्ट, जो एंड ऑफ हार्वेस्ट सीजन होता है तब ये सेलिब्रेट किया जाता है और ये सेलिब्रेट होता है फर्स्ट वीक ऑफ November में, ठीक है। हर साल के फर्स्ट वीक ऑफ November में इसको नौ दिनों के लिए सेलिब्रेट किया जाता है। एसोसिएट करता है हार्वेस्टिंग ऑफ क्रॉप से, ठीक है। और ये क्या है, ये इसमें फोक डांस और सिंगिंग ऑफ फोक सॉन्ग भी वो लोग करते हैं, सेलिब्रेट करते हैं इस तरीके से, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें थी जो कि हमें आज पढ़नी थी, जो हमारे आज शॉर्ट नोट के Analysis के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट थी, जो हमने देखी। पसंद आए वीडियो लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, चैनल पे नए हैं सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हो नेक्स्ट वीडियो के साथ। Thanks for watching.